हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस वीडियो का टॉपिक है रिकर्सन हम अपने इस वीडियो में रिकर्सन से रिलेटिड हर एक चीज के बारे में वन बाई वन डिसकर्सन करेंगे दोस्तों हमने अपने पिछले वीडियो में ये देखा था कि हम किसी भी फंक्शन को किस तरीके से create कर सकते हैं और उन function को किस तरीके से call या फिर invoke कर सकते हैं इसके साथ ही हमने एक function के तुरू दूसरे function को call भी किया था लेकिन friends क्या कभी आपने ये सोचा है कि कोई function खुट को call कर सकता है या फिर invoke कर सकता है सुनने में ये थोड़ा अजीब जरूर है और ऐसा लगता है ये useless है और illegal भी है बट ये legal होने के साथ साथ काफी useful भी है और इसी वज़ा से इसे recursion का नाम दिया गया है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो अभी जाकर हमारे चैनल को subscribe करने के साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो के notifications आपको सबसे पहले मिल सकें और अगर आपके पास कोई suggestions है जिसके दूर हम अपने चैनल को और भी अधिक improve कर सकते हैं तो आपके लिए हमारा comment box हमेशा open है तो आईए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने topic में हम recursive procedure का use करके किसी भी large computational problem को successively small problems में convert करके उस problem को solve करने में करते हैं recursive procedure में दो important part है first one is one or more base cases and second is recursive case सबसे पहले हम देखते हैं base case को इसे हम stopping case के नाम से भी जानते हैं ये एक small problem होता है और हम ये जानते हैं कि ये problem किस तरह से solve होगा अगर दूसरे सब्दों में कहें तो base case is a pre-known solution either value और any formula जिसे बिना किसी recursive calling के compute कर सकते हैं और directly use भी कर सकते हैं अब हम देखते हैं recursive case को ये किसी भी problem का एक more general case है और इसे solve करने के लिए हम same function को recursive call करते हैं आगर हम example में देखें तो power function x to the power n में जो recursive case होगा और जो base case होगा वो दोनों आपके सामने screen में display हो रहा हैं अब हम बात करते हैं recursive types के बारे में जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था recursion में procedure या function खुद को call करता है और इसके दो types हैं first direct recursion अगर कोई function अपने function body से खुद को call करे तो हम इसे direct recursion के नाम से जानते हैं direct recursion का एक example आपके सामने screen में हैं जिसमें function X की body में function X को ही call किया गया है अब हम आते हैं अपने दूसरे type में बट उस type में जाने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको हमारा ये video पसंद आता है तो इसे share और like करना नहीं भूले और अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो अब हम देखते हैं recursion के दूसरे type को इसे हम indirect recursion के नाम से जानते हैं अगर कोई function दूसरे function को call करे और वो function वापस caller function को call करे तो इसे हम indirect recursion के नाम से जानते हैं आपके सामने जो example है उसमें एक function y, function z को call करता है उसके बाद function z, function y को call करता है तो ये indirect regression का example हुआ दोस्तों हमने यहाँ पर आपके सामने जो example display किया है वहाँ पर हमने a to the power b calculate करने के लिए एक script का use किया है यहाँ पर हम सबसे पहले define करते हैं एक function power नाम से यहाँ पर हमारा function definition complete हुआ अब हम देखें अपने function को तो हमने यहाँ पर if में जो statement दिया है यह एक में हमारा base case है उसके बाद else में जो statement दिया है वह हमारा recursive case है हमने आपको पहले ही बताया था कि आगर आप recursion का use करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम एक base case और एक recursive case होना चाहिए अब हम आते हैं अपने प्रोग्राम के main section में इसके बाद user से एक number input लिया जहां पर वो base की value input करेगा फिर एक variable या ex नाम से वहाँ पर भी user input करेगा एक value जो हम अपने प्रोग्राम में इसके बाद finally हमारा function जो value हमारे सामने return करेगा उसको हमने print statement के अंदर प्रेंट लिए नेक्स्ट लाइंग में हमने अपने function को क्या है रिजर्ट इस एकुल को पावर तो आईए अब हम देखते हैं हमारे इस प्रोग्राम को सेव करना है हमने प्रोग्राम को सेव किया प्रिकर्शन 01.py के नाम से एक एक प्रोग्राम करता है एंटर positive value only सबसे पहले base की value input की 2 फिर उसके बाद एक value input करना है exponent के लिए exponent में हमने दिया 3 आगर इसका output देखे हैं तो 2 raised to the power of 3 is 8 उम्मीद है आप सभी के लिए हमारा ये वीडियो beneficial होगा और आप इसे share और like करना नहीं भूलेंगे तो दोस्तों आब हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में किसी नए topic के साथ तब तक के लिए stay at home, stay safe thanks for watching our channel and video